तो ये है MM Academy का मई महीने का टाइम टेबल कि कौन से दिन कौन से वीडियोस आपको देखने को मिलेंगे। तो ये यहाँ पर आप देख सकते हो कि आज 22 मई को आपको मॉडर्न हिस्ट्री का जो रिफॉर्म्स इन एजुकेशन है पार्ट वन पार्ट टू, क्योंकि हम इंडिपेंडेंस तक पहुँच चुके हैं, इंडिपेंडेंस हमने अटेंड कर लिया है। तो अब यहाँ पर जो अलग-अलग रिफॉर्म्स थे, सोशल रिलीजियस रिफॉर्म्स थे, जो मूवमेंट्स थी, वो सब हम यहाँ पर देखेंगे। तो ट्वेंटी सेकेंड में मतलब आज आपको एजुकेशन के बारे में दोनों पार्ट्स मिल जाएंगे, तो एजुकेशन कंप्लीट हो जाएगा। फिर कल आप देखोगे तो रिफॉर्म्स इन जुडिशरी, फिर इस तरीके से आप देखो तो थर्टीथ मई तक जो मॉडर्न हिस्ट्री है, जैसा मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि मैं इसी महीने में जो मॉडर्न हिस्ट्री है उसे कंप्लीट कर लूंगा, तो मॉडर्न हिस्ट्री कंप्लीट हो जाएगा इंक्लूडिंग प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आप यहाँ पर यूपीएससी बोलिए, सीएपीएफ बोलिए, अलग-अलग जो एग्जाम्स है उसमें जो मॉडर्न हिस्ट्री पर क्वेश्चंस पूछे गए हैं 2010 से लेकर 19 तक सभी यहाँ पर कवर किए जाएंगे। और इसी के साथ हम यहाँ पर जो एमसीक्यूज है उसके जरिए जो अलग-अलग टॉपिक्स है सब कुछ कवर करेंगे। तो इस तरीके से मॉडर्न हिस्ट्री हमारा थर्टीथ मई तक कवर हो जाएगा। और फिर नेक्स्ट यहाँ पर आने वाला है इंडियन पॉलिटी। इंडियन पॉलिटी जो यूट्यूब पर अवेलेबल है उससे ये काफ़ी अलग रहने वाला है, काफ़ी एडवांस रहने वाला है, प्रीलिम्स और मेंस दोनों पर्सपेक्टिव से रहने वाला है और काफ़ी डिटेल्ड रहने वाला है। डाउनलोड करने के बाद आपको इस तरीके की स्क्रीन दिखेगी जहां पर आप साइन इन कर सकते हो Facebook या जीमेल से, या फिर साइन अप भी कर सकते हो। उसके बाद आपको ये कोर्सेज दिखेंगे, आप कुछ डेमो लेक्चर्स देख सकते हो। उसके बाद जब आप होम पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको अलग-अलग ऑप्शंस दिखेंगे, पीडीएफ भी अवेलेबल है। और उसी के साथ साथ अगर आप प्रोफाइल पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर नो एक्टिव प्लान्स दिखाई देगा। बाकी के वीडियोस देखने के लिए आपको यहाँ पर प्लान जो है वो परचेस करना पड़ेगा। जब आप प्लान परचेस करोगे तो आपको लिस्ट दिखेगी जिसमें अलग-अलग प्लान्स दिए हुए हैं, एक महीने का है, तीन महीने का है, छः महीने का है, एक साल का है। जो भी आपको कोर्स परचेस करना है तो पेमेंट के अलग-अलग ऑप्शन है, आप पेमेंट करके जो कोर्स है वो आप एंजॉय कर सकते हो। तो जल्द से जल्द डाउनलोड कीजिए MM Academy App- जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। आज हम ट्वेंटी सेकेंड मई का जो एनालिसिस है वो देखने वाले हैं। काफ़ी इंटरेस्टिंग आर्टिकल्स है, इस वीडियो को आपके सामने प्रेजेंट करूंगा मैं Mayur Mogre. चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैप बेस्ड एक्सरसाइज जो है वो देखेंगे। तो यहाँ पर ये स्टेट कौन सा है ये आपको बताना है। आपको करना क्या है, वीडियो को पॉज करना है, स्टेट के रिगार्डिंग जो भी इंफॉर्मेशन आपके पास अवेलेबल होगी वो इंफॉर्मेशन लिखना है और फिर वीडियो को रिज्यूम करना है। आप मुझे Facebook, instagram पर भी फॉलो कर सकते हो। पीडीएफ और वीडियो अपडेट्स के लिए आप मुझे telegram पर फॉलो कर सकते हो, लिंक सभी के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। तर S T I, P S O आणि ए एस ओसाठी नवीन बॅच सुरू होणार आहे Unacademyवर विजय पथ या नावाची। तर कॉम्प्रिहेन्सिव्ह फंडामेंटल बॅच इथे तुम्हाला बघायला मिळणार आहे, जिथे सगळे जे सब्जेक्ट्स आहे, जसं पॉलिटी असो, इकॉनॉमिक्स असो, सी सॅट असो, हिस्ट्री असो, जनरल सायन्स, एन्व्हायरमेंट असो, कुठलेही सब्जेक्ट्स असो, तुमचे पूर्ण कवर होऊन जाणार आणि तुम्हाला जे राज्यसेवा एक्झाम होणार आहे त्यासाठी खूप जास्त हेल्प मिळणार आहे. माझीसुद्धा एक नवीन बॅच सुरू होणार आहे आणि त्या बॅचमध्ये सुद्धा तुम्ही एनरोल करू शकता. तर जर तुम्हाला विजयपथ या बॅचमध्ये एनरोल करायचं आहे ज्यामध्ये तुम्हाला खूप फायदा मिळेल आणि त्याचबरोबर माझे जे लेक्चर्स आहे, माझे जे लेक्चर्स ऑलरेडी सुरू आहे Unacademyवर, ते सुद्धा तुम्ही एन्जॉय करू शकता. मी करंट अफेअर्सवर खूप सारे कोर्सेस आणलेले आहे आणि पुढे सुद्धा खूप सारे कोर्सेस जे आहे ते येणार आहे. तर जे तुम्हाला कोर्सेस एन्जॉय करायचे असेल तर तुम्हाला लवकरात लवकर सबस्क्रिप्शन घ्या Unacademyचं, जिथे तुम्हाला जे ई एम आय ऑप्शन आहे ते सुद्धा अवेलेबल असणार आहे. तर ई एम आय ऑप्शन सोबत तुम्ही इथे करू शकता आणि तुम्हाला कोड कुठला वापरायचा आहे, MM BIN, MM BIN हा कोड वापरून तुम्ही जे सबस्क्रिप्शन आहे ते घेऊ शकता टेन पर्सेंट डिस्काउंटवर. तर ई एम आयचा सुद्धा no cost E M I option available आहे आणि बरेचसे जे ऑप्शन्स आहे तुम्हाला वेगवेगळे तिथे बघायला मिळेल. तर लवकरात लवकर सबस्क्रिप्शन घ्या Unacademyचं आणि विजय जे विजयपथ आहे ती बॅचमध्ये एनरोल करा. तो चलिए यहाँ पर हम कुछ वर्ड जो है वो सीख लेते हैं, वोकैब जैसे हम रोज़ सीखते हैं। तो यहाँ पर आज हमारे पास दो वर्ड्स है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पहला है एक्रीमोनी। एक्रीमोनी का मतलब होता है एंग्री या फिर बीटर फीलिंग्स या फिर वर्ड जो है वो किसी के सामने एक्सप्रेस करना। अब यहाँ पर हिंदी में इसका मतलब होता है क्रोधयुक्त या फिर कटु भावनाएं जो है वो शब्दों का इस्तेमाल करना। अब ये हम सेंटेंस में कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं कि she responded with such acrimony that he never brought the subject up again. मतलब कि उस बंदे ने, बेचारे ने कोई सब्जेक्ट जो है वो लेकर आया, अब वो जो बंदी है उसने इतने आकृति से, इतने आक्रोश से, इतने गुस्से से उसका विरोध किया, रिस्पॉन्ड किया कि उसने फिर से वो सब्जेक्ट जो है वो कभी नहीं लाया। तो इस तरीके से हम एक्रीमोनी जो है वो शब्द का इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरे यहाँ पर हमें देखने को मिलता है मिड्स। अब यहाँ पर जो मिड्स अगर हम देखें तो इसका मतलब होता है in the middle of something, मतलब किसी चीज़ के बीच में, है ना, मतलब किसी वस्तु जो है उसके मध्य में, बीच में, अगर बीच में कुछ चीज़ आ गई तो उसे हम कहते हैं मिड्स, ठीक है, इन द मिडल ऑफ, ठीक है। तो यहाँ पर सेंटेंस में कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, तो Ranveer Singh went to pee in the midst of the Kapil Sharma shoot, मतलब कपिल शर्मा शो जो है उसका शूट चल रहा था और बीच में ही, मतलब शूट के बीच में ही रणवीर सिंह जो है वो पी करने चल जाते हैं। अब ये एक्चुअल में हुआ था, इसीलिए मैंने ये सेंटेंस जो है यहाँ पर लाया हूँ। एक्चुअल में वो जो शूट है वो चल रहा था कपिल शर्मा शो का और बीच में ही, मतलब शूट चल रहा है, कैमरा ऑन है और बीच में ही वो जो है वो भागता है और पी करने चल जाता है। तो इससे हम कहते हैं इन द मिड्स, ठीक है। तो इस तरीके से हम यहाँ पर जो चीज़ें हैं वो देख सकते हैं, एक्रीमोनी और मिड्स। तो आप कमेंट सेक्शन में ये जो वर्ड्स है सेंटेंस बनाकर इनका इस्तेमाल कीजिए। उसी के साथ साथ अपने दिन भर में जो भी आप वर्ड्स बोल रहे हो तो कम से कम एक बार तो भी ये दो वर्ड्स का इस्तेमाल ज़रूर कीजिए, जिससे कि आपकी वोकैबुलरी जो है प्रैक्टिकल वे में काफ़ी सुधर जाएगी।
अब यहाँ पर जब हम एक्सप्लेन सेक्शन देखते हैं तो इसमें कई इंटरेस्टिंग आर्टिकल्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि फ्लाइट जो है वो शुरू हो गई है, मंडे से फ्लाइट शुरू हो जाएगी, तो उसके क्या क्या क्राइटेरियाज है, क्या आपको सावधानी बरतनी है, ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिलेगी। उसी के साथ साथ यहाँ पर बैक टू स्कूल यूरोप, तो यहाँ पर जो स्कूल्स है फिर से यूरोप में शुरू हो रहे हैं। लॉकडाउन जो है किस तरीके से इंडियन फार्मर्स पर इम्पैक्ट कर रहा है, यील्ड पर किस तरीके से इम्पैक्ट कर रहा है, ये सारे आर्टिकल्स हम देखेंगे। उसी के साथ साथ एडिटोरियल पेज, आइडियाज़ पेज अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो जस्टिस मोर कंपैशनेट, यहाँ पर कर्नाटका जो है, कर्नाटका हाई कोर्ट, उन्होंने माइग्रेंट वर्कर्स के लिए कुछ यहाँ पर जो डिसीजन है वो दिया है, तो इसी के रिगार्डिंग ये आर्टिकल बात कर रहा है, तो इसे भी हम अच्छे तरीके से देखेंगे। उसी के साथ साथ यहाँ पर मनरेगा जो है उसे रिवाइव करने के लिए छः स्टेप्स यहाँ पर बताए गए हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट है मेंस पर्सपेक्टिव से, सबसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल है ये आज का मेंस पर्सपेक्टिव से अगर देखा जाए, प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से भी है, लेकिन यहाँ पर कुछ जो सोल्यूशंस है वो प्रोवाइड किए गए हैं, तो ये आप आपके आंसर राइटिंग में अगर लिखोगे तो चार चांद लग जाएंगे। उसी के साथ साथ यहाँ पर डिप्लोमेटिक ओपनिंग के बारे में बात की गई है, यही सारी चीज़ें, मतलब कि जो डब्ल्यू एच ओ है वो किस तरीके से यहाँ पर इजाज़त दे रहा है, जो कोरोना वायरस है उसकी जांच के लिए, ये सारी चीज़ें इस आर्टिकल में बताई गई है। ये फिर से वही जो एयर ट्रैवल है वो यहाँ पर शुरू हुआ है। ये जो है फार्मर के रिफॉर्म्स, अब यहाँ पर देखिए जो ए पी एम सी मंडी है उसके बारे में आर्टिकल बात कर रहा है कि जो मंडीज़ है उसमें यहाँ पर लिबरलाइजेशन लाया गया है कि अब फार्मर जो है कहीं भी बेच सकते हैं। अब ये कुछ स्टेट्स ने पहले भी किया हुआ है, तो वहाँ पर हमें इतने बड़े रिफॉर्म्स देखने को नहीं मिले एग्रीकल्चर में कि वो बहुत ही बड़े चेंजेस हो गए हैं। तो यहाँ पर और ज़्यादा रिफॉर्म्स जो है उसकी ज़रूरत है, जो फार्मर्स हैं उनको यहाँ पर लिबरलाइज करने की ज़रूरत है। उसी के साथ साथ जो प्राइवेट सेक्टर है वो ज़्यादा ज़्यादा इन्वॉल्व हो फार्म सेक्टर में, उसकी भी ज़रूरत है। उसी के साथ साथ ये वाला आर्टिकल आप देखोगे तो माइग्रेंट लेबर जो है उनके बारे में बात कर रहा है कि माइग्रेंट लेबर उन्होंने क्या है क्या नहीं है उसके बारे में बात कर रहा है। माइग्रेंट लेबर के बारे में हमने बहुत बातें की हुई है और इस आर्टिकल में भी हम बात करने वाले हैं, तो इसमें से भी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो है वो इसमें मैं इंक्लूड करूंगा। उसी के साथ साथ जब हम यहाँ पर फार्मिंग का देखेंगे, ये वाला जो है जब हम यहाँ पर फार्मिंग का देखेंगे उसमें इसमें की कुछ चीज़ें जो है वो यहाँ पर इंक्लूड करूँगा। तो इस तरीके से जितनी भी आर्टिकल्स है वो आज हम कवर करने वाले हैं। तो आइए पहला आर्टिकल यहाँ पर हम देखते हैं, फ्लाइट एक्सपीरियंस। अब फ्लाइट जो है वो मंडे से शुरू हो रही है, किस तरीके का आपका एक्सपीरियंस रहेगा, क्या रहने वाला है फ्लाइट में, ये सारी चीज़ों के बारे में बात की गई है। अब देखिए यहाँ पर नई गाइडलाइन जो यहाँ पर लाई गई है, तो आपको क्या करना है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अगर आप टिकट खरीदते हो तो बट ऑब्वियस है कि आपको ऑनलाइन टिकट खरीदनी है। एक बार आप टिकट खरीद लेते हो तो उसके बाद दो आवर इन एडवांस आपको वहाँ पर रिपोर्ट करना पड़ेगा, मतलब दो घंटे पहले आपको जाना पड़ेगा। अब यार कोई कोई तो चार चार घंटे पहले चल जाता है। चलो यहाँ पर दूसरा है कि आरोग्य सेतु ऐप जो ये मैंडेटरी रहने वाला है। आरोग्य सेतु ऐप, अगर आप एयरपोर्ट पर जा रहे हो तो आरोग्य सेतु ऐप आपके मोबाइल में रहना ही चाहिए। उसी के साथ साथ यहाँ पर थर्मल स्क्रीनिंग जो है वो की जाएगी एयरपोर्ट के एंट्रेंस पर, ठीक है। थर्मल स्क्रीनिंग जो वहाँ पर आपका टेम्परेचर जो है वो देखा जाता है। उसी के साथ साथ चेक इन काउंटर जो है वो नहीं रहेंगे, सिर्फ वेब चेक इन यहाँ पर किया जाएगा, मतलब आपको वेब चेक इन ही करना पड़ेगा, जो भी चीज़ें हैं सब कुछ ऑनलाइन करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर जो नए ट्रैवलर्स हैं उनको थोड़ी तकलीफ हो सकती है।
जो फ्रीक्वेंट ट्रैवलर्स है, जो बार बार वेब चेक इन कर चुके हैं, तो उनके लिए यहाँ पर आसानी रहेगी। लेकिन फिर भी यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि काउंटर्स नहीं रहेंगे, मतलब ऐसा नहीं है कि आपने टिकट ले ली उसके बाद आप फिर जा रहे हो एयरपोर्ट पर, वहाँ पर आप बोर्डिंग पास लेने के लिए जा रहे हो चेक इन काउंटर पर, ऐसा कुछ भी नहीं रहेगा, ठीक है। सब कुछ वेब चेक इन के द्वारा रहेगा, आपको वेब चेक इन ही करना है। और एक बार चेक इन हो गया, कैबिन बैग जो है वो यहाँ पर एक आप रख सकते हो, ठीक है, हर एक को एक कैबिन बैग जो है वो मिलेगी। और उसी के साथ साथ अगर आप लगेज में एक सामान दे रहे हो तो एक ही सामान आप लगेज में दे सकते हो, और उसको भी आपको सेल्फ यहाँ पर करना है, ठीक है। वहां पर कोई बैठा नहीं रहेगा कि आपको लगा कर देगा, जैसे हमेशा लगा कर देते हैं। सेफ्टी किट जो है वो इशू की जाएगी पैसेंजर्स को, मास्क, फेस शील्ड, सैनिटाइजर्स, इसके साथ कोई भी इन फ्लाइट मील्स नहीं रहेगी या फिर न्यूज़पेपर जो है वो नहीं दिया जाएगा। तो इस तरीके से आपको कोई भी चीज़ नहीं मिलने वाली है। साधारण तरीके से जैसे आप बसेस में ट्रैवल करते होंगे वैसे ही अब यहाँ पर प्लेन में आपको ट्रैवल करना पड़ेगा। कोई वहाँ पर चीज़ें दिखाई नहीं देगी, सब कुछ आपको खुद से ही करना पड़ेगा और जो भी चीज़ें हैं उसका मिनिमम यूज़ करना पड़ेगा। तो इस तरीके से यहाँ पर गाइडलाइन जो है वो प्रोवाइड की गई है गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक है। अब यहाँ पर जो फेयर्स है उसमें भी यहाँ पर लिमिट्स लगाई गई है, क्योंकि देखिए बट ऑब्वियस है कि यहाँ पर जो, जो एरोप्लेन्स है वो जो मतलब कंपनीज है उनको काफ़ी नुकसान हुआ है, है ना, कंटिन्यूसली यहाँ पर, और नॉन रिकवरेबल है। जैसे कि अगर आप देखो तो रिकवरी यहाँ पर नहीं होने वाली है, क्योंकि आप देखोगे तो जो मैन्युफैक्चरिंग, जैसा मैं हमेशा कहता हूँ, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट अगर कोई है, चेयर बनाई हुई है, टेबल बनाया हुआ है, तो ये क्या है, अभी बेचा नहीं गया है तो अभी इसके बाद बेचा चल जाएगा, है ना, मतलब जो रिकवरी है वो हो जाएगी। लेकिन अगर हम एरोप्लेन देखें तो उसकी रिकवरी नहीं है, जो सीट यहाँ पर खाली गए हैं, जो यहाँ पर प्लेन्स नहीं उड़े हैं, तो उनका वो नुकसान हुआ ही है। उसी के साथ साथ लोन जो है वो तो चुकाना ही है, जो सैलरी है वो तो देना ही है, तो यहाँ पर नुकसान जो है वो तो बहुत हुआ ही है। तो अब यहाँ पर देखोगे तो फिर जो फ्लाइट्स है वो कोशिश करेगी ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर फेयर्स रखने की, लेकिन यहाँ पर क्या किया गया है, सरकार की तरफ से अपर एंड लोअर लिमिट्स रखे गए हैं। अब यहाँ पर ज़रूरी क्या है, ज़रूरी यह है कि जो, जो प्राइवेट सेक्टर है उसको यहाँ पर आज़ादी देना है ना। यहाँ पर हमने पहली इकोनॉमिक सर्वे में देखा हुआ है और उसके जो नतीजे हैं वो भी देखे हैं कि जो चीज़ें हैं प्रॉपर तरीके से नहीं होती अगर गवर्नमेंट का इंटरवेंशन बहुत ज़्यादा हो। तो यहाँ पर हम इंटरवेंशन कर रहे हैं, यहाँ पर इंटरवेंशन अच्छे से कर रहे हैं, ठीक है। ये तीन महीने के लिए ही रहने वाला है, जस्ट फॉर द थ्री मंथ्स, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर नहीं रहेगा गवर्नमेंट की तरफ से। अब यहाँ पर आप देखोगे तो अप टू फोर्टी मिनट्स अगर है तो लोएस्ट यहाँ पर दो हज़ार रहेगा, हाईएस्ट यहाँ पर छः हज़ार रहेगा, मतलब छः हज़ार के ऊपर जो फ्लाइट है वो नहीं रख सकती है पैसा। फोर्टी टू सिक्सटी मिनट्स की अगर जर्नी है तो मिनिमम ढाई हज़ार रखेंगे और फिर मैक्सिमम सात हज़ार पाँच सौ रखेंगे। और सिक्सटी टू नाइन्टी मिनट्स की अगर जर्नी है तीन हज़ार रखेंगे, नौ हज़ार। उसी के साथ नाइन्टी टू वन ट्वेंटी मिनट से तीन हज़ार पाँच सौ से दस हज़ार। इस तरीके से इतना हाईएस्ट मिनट रहा तो अठारह हज़ार छः सौ जो है मैक्सिमम यहाँ पर जो टिकट के दाम है वो रखे जा सकते हैं।
अब यहाँ पर रूट्स अगर आप देखोगे तो 40 मिनट्स के रूट में हमें बेंगलुरु चेन्नई, भोपाल मुंबई, अगरतला गुवाहाटी, दिल्ली जयपुर, दिल्ली चंडीगढ़ ये हमें देखने को मिल रहा है। 40 टू 60 के इसमें दिल्ली श्रीनगर, अहमदाबाद मुंबई, बेंगलुरु गोवा, हैदराबाद मुंबई, कोलकाता पटना ये देखने को मिल रहा है। 60 टू 90 के इसमें बेंगलुरु मुंबई, दिल्ली पटना, बेंगलुरु पुणे ये देखने को मिल रहा है। उसी के साथ साथ यहाँ पर नाइन्टी टू वन ट्वेंटी मिनट्स में Delhi to Mumbai, Delhi to Hyderabad, Delhi to Kolkata, Bengaluru to Ahmedabad. मतलब यहाँ पर देखिए दिल्ली टू मुंबई की कीमत कितनी रहने वाली है, ये रहने वाली है यहाँ पर मिनिमम 3500 और मैक्सिमम जो है वो 10,000 रह सकती है। उसी के साथ साथ यहाँ पर आप देखोगे बाकी जो चीज़ें हैं वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। तो आपको तय करना है कि किस तरीके से आपको कहाँ पर जाना है, क्या करना है। क्लियर है? चलिए अब यहाँ पर कुछ जो गाइडलाइंस यहाँ पर प्रोवाइड की गई है सीधे गवर्नमेंट की तरफ से कि यहाँ पर आ, मतलब आपको क्या करना है, जो पैसेंजर है उनको स्ट्रिक्टली यहाँ पर जो क्रू इंस्ट्रक्शंस है ये फॉलो करना पड़ेगा। ट्रॉली जो है अराइवल एरिया में वो स्पैरिंगली आपको यूज़ करना पड़ेगा। सोशल डिस्टेंस जो है ये यहाँ पर आपको मेंटेन करना पड़ेगा, मतलब फिजिकल डिस्टेंस जो है वो मेंटेन करना पड़ेगा। जो प्रॉपर सैनिटाइजेशन है वो यहाँ पर मेंटेन करना पड़ेगा। पैसेंजर जो है ये यहाँ पर प्रॉपर जहाँ पर उनको रुकना है वहाँ पर प्रॉपर तरीके से रुकेंगे, जो फिजिकल डिस्टेंसिंग है वो करके। ट्रांजिट पैसेंजर जो है उनको यहाँ पर ट्रांजिट एरिया के बाहर आना अलाउड नहीं रहेगा। और उसी के साथ साथ पैसेंजर जो है वो सिर्फ ऑथोराइज टैक्सी जो है वही यहाँ पर हायर कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि कोई भी टैक्सी यहाँ पर हायर करेंगे। मतलब देखिए इनडायरेक्टली क्या है कि बहुत ही अगर अर्जेंसी है किसी को, क्योंकि ये टाइम में मुझे नहीं लगता है कि किसी की मीटिंग या फिर कुछ होगा, तो ये तीन महीने अगर आप देखो, ये जो तीन महीने हैं ये अगर आप देखो तो ये कार्यकाल में मुझे नहीं लगता है कि यहाँ पर ट्रैवलिंग जो है वो ज़्यादा हो पाएगी। मतलब एकदम ही किसी को अर्जेंसी है तो ही यहाँ पर वो जाने की कोशिश करेंगे, नहीं तो फिर मुझे ऐसा लगता है कि ट्रैवलिंग जो है वो अवॉइड ही करनी चाहिए और अवॉइड ही की जानी चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पर आप देखो तो क्योंकि सभी चीज़ें मतलब टैक्सी भी ऑथोराइज रहनी चाहिए, जो सोशल डिस्टेंसिंग है, हाइजीन है वो रहना चाहिए, है ना। तो ये सारी चीज़ें जो है हमें देखने को मिलती है। अब देखो यहाँ पर क्या हुआ है कि जो एरोप्लेन्स है उनको यहाँ पर परमानेंट लॉस हुआ है, परमानेंट लॉस। तो यहाँ पर क्या हो रहा था कि बैंकरप्सी जो है उसकी तरफ यहाँ पर जो जा रहे थे, मतलब जो कंपनीज है वो बैंक बैंकरप्सी की तरफ जा रही थी। और इसीलिए यहाँ पर जो एविएशन मिनिस्टर है उन्होंने भले ही यहाँ पर जो लॉकडाउन है इकतीस तारीख तक रखा है और एक तारीख से सब कुछ शुरू होना था, लेकिन उन्होंने जो मंडे है वहीं से शुरू करने की यहाँ पर कोशिश की है फ्लाइट्स की, क्योंकि जो ट्रेन्स अगर आप देखोगे तो वो तो एक तारीख से ही शुरू हो रही है। तो इस तरीके से पूरा सिनारियो जो है वो हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। चलिए नेक्स्ट इस पर जाते हैं, back to school in Europe. अब यहाँ पर आप देखो तो संडे को इंडिया ने डिसाइड किया है कि स्कूल जो है वो और दो वीक्स के लिए बंद रखेगा।
यूरोप की अगर हम बात करें तो मिलियन ऑफ चिल्ड्रंस जो है ये यहाँ पर क्लासरूम में रिटर्न जाने वाले हैं। उसी के साथ साथ मोस्ट ऑफ द कंट्रीज उन्होंने यहाँ पर स्ट्रिक्ट लॉकडाउन इम्पोज किया था क्योंकि कोरोना वायरस जो है बहुत तेज़ी से स्प्रेड हो रहा था, स्कूल जो है वो इतने क्लोज हो रहे थे और उसी के साथ साथ गवर्नमेंट जो है वो फिर से रिस्टार्ट जो करने की कोशिश कर रहे हैं इकोनॉमी को भी और स्कूल को भी। अब यहाँ पर जब इकोनॉमी को वो रिस्टार्ट कर रहे हैं, कल हमने देखा था, देखिए किस तरीके से आर्टिकल्स लिंक्ड होते हैं। अगर आप प्रॉपर लिंक कर पाओ, अगर आप में वो कैपेबिलिटी है तो फिर आपको मेंस आंसर राइटिंग में कोई भी दिक्कत नहीं जाएगी। मेन यहाँ पर क्या होता है, कल जो हमने देखा था कि जो महिलाएं हैं, विमेन का जो हमने आर्टिकल देखा था, महिलाएं जो है वो यहाँ पर अच्छे से काम करने बाहर जा सकती है, इकोनॉमी में हाथ बटा सकती है। कब? जब जो चाइल्ड केयर है, जो चाइल्ड केयर है वो उनकी इसमें ना रहे, मतलब अगर चाइल्ड जो है वो अगर उनको इतनी रिस्पॉन्सिबिलिटी ना हो तो वो इकोनॉमी में हाथ बढ़ा सकते हैं, है ना। उन्होंने बहुत सारी महिलाओं ने ये कहा है। तो इसी तरीके से यहाँ पर क्या हो रहा है कि अगर बच्चे घर पर रहते हैं तो पेरेंट जो है उन्हें छुट्टी लेकर घर पर रहना पड़ता है, वो काम करने के लिए नहीं जा सकते हैं। और इसीलिए यहाँ पर क्या हो रहा है कि जब जो इकोनॉमी है उसे रिस्टार्ट करने की बात की जा रही है तो अडल्ट को काफ़ी डिफिकल्टी होती है कि फिर से वो काम पर जाए अगर स्कूल जो है वो बंद रहे। और इसीलिए यहाँ पर स्कूल जो है उनको यहाँ पर खोला जा रहा है, जिससे कि स्कूल्स अगर खुलेंगे तो जो अडल्ट्स है वो काम पर जा पाएंगे, और काम पर अगर जाते हैं तो बट ऑब्वियस है क्या होगा, क्या होगा, यहाँ पर इकोनॉमी जो है वो आगे जाएगी। और इसीलिए मोस्ट ऑफ द कंट्रीज जो है जैसे कि नॉर्वे, डेनमार्क, पोलैंड, फ्रांस, उन्होंने स्कूल जो है उसे रीओपन करने की यहाँ पर कोशिश की है, मतलब यंगेस्ट जो है उनको यहाँ पर। अब अगर आप देखो तो जो हम पूरा सिनारियो देखते हैं उसमें जो यंग जनरेशन है उनको यहाँ पर कोरोना वायरस जो लागत है वो यहाँ पर बहुत ही रेयरली हो रही है। उसी के साथ साथ उनकी रिकवरी रेट जो है वो भी बहुत ज़्यादा है। और इसीलिए यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर अगर हम स्कूल्स ओपन करते हैं तो हो सकता है कि यहाँ पर इतना ज़्यादा स्प्रेड कोरोना वायरस जो है वो ना हो, मगर फिर भी यहाँ पर जो गाइडलाइंस है वो प्रोवाइड की गई है। और बहुत सारे जो मेयर्स हैं इन्होंने यहाँ पर जो फ्रांस है उनको यहाँ पर लिखा भी कि भैया तुम ये जो कर रहे हो ये नहीं होना चाहिए, क्योंकि अभी तक स्कूल जो है वो सीधे तरीके से यहाँ पर काफ़ी कैपेबल नहीं है, है ना। इन्फेक्टेड चिल्ड्रन जो है वो सीवियरली इल यहाँ पर फॉल नहीं होते हैं एज कंपेयर टू अडल्ट्स, और इसलिए रिकवरी रेट जो है यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा होता है बिना हॉस्पिटलाइजेशन के, हॉस्पिटलाइजेशन भी नहीं करना होता है। हाउएवर यहाँ पर चिल्ड्रन है उनका ट्रांसमिशन में यहाँ पर काफ़ी, अ, प्रिसाइज रोल रह सकता है। तो ये चीज़ काफ़ी अनक्लियर है कि मतलब बच्चा है, छोटा बच्चा, इसको वायरस हुआ, ये खुद तो बीमार नहीं पड़ा लेकिन ये कैरियर है, तो ये बाकी जो लोग हैं इनको यहाँ पर वायरस जो है स्प्रेड कर सकता है। तो इस तरीके से चीज़ें हमें यहाँ पर देखने को मिल सकती है। अब बहुत सारी जो कंट्रीज़ है, जो यूरोपियन कंट्रीज़ है, वो यहाँ पर स्कूल जो है वो खोल रही है। तो अब देखना होगा किस तरीके से इनका इम्पैक्ट जो है वो पड़ता है। इंडिया ने भले ही यहाँ पर जो है वो डिले किया हो, तो अभी देख सकते हैं हम, हमारे पास एक मॉडल रहेगा कि ये खोल रहे हैं तो क्या असर जो है वो पड़ सकता है। स्कूल जो है उनको यहाँ पर गाइडलाइंस फॉलो करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, हेल्थ अथॉरिटीज़ ने जो यहाँ पर इशू की है, है ना। इसमें यहाँ पर स्ट्रिक्ट हैंड हाइजीन है ना, यहाँ पर जो स्टूडेंट्स हैं उनको करना पड़ेगा, कोई भी यहाँ पर पेरेंट जो है स्कूल बिल्डिंग में एंटर नहीं कर सकते हैं। मतलब यहाँ पर बेसिकली आप देखो कि बच्चा जो है वो घर पे जाएगा, स्कूल खत्म होने के बाद कहाँ जाएगा, घर पर जाएगा। अब यहाँ पर घर पर जाएगा तो किससे मिलेगा, जो पेरेंट्स है उनसे मिलेगा। अब यहाँ पर अगर पेरेंट को कोरोना वायरस है तो फिर क्या होगा, यहाँ पर बच्चे को भी हो जाएगा। अब बच्चा जो है वो कैरी करके कहाँ जाएगा, स्कूल में जाएगा। अब यहाँ पर स्कूल में वो कैरी करके जा रहा है तो बच्चा जो है वो एंटर कर सकता है, पेरेंट जो है वो एंटर नहीं कर सकते हैं। तो ये चीज़ हमें देखने को मिल रही है। आउटडोर क्लासेस जो है, है ना, तो ये चीज़ physical distance at least one metre का जो है दो डेस्क के बीच में ये रहना ही चाहिए। तो ये चीज़ें जो है ये हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है। चलिए नेक्स्ट इस पर जाते हैं। लॉकडाउन जो है किस तरीके से इंडियन फार्मर्स पर और उनकी यील्ड पर यहाँ पर इम्पैक्ट डाल रहा है। अब यहाँ पर प्रिलिमिनरी फाइंडिंग्स अगर देखा जाए सर्वे का तो more than 1000 agricultural household जो है अक्रॉस 12 इंडियन स्टेट्स 60% जो है वो यहाँ पर हार्वेस्ट जो है यील्ड लॉस रिपोर्ट कर चुके हैं। वन टेंथ ऑफ देम जो है वो यहाँ पर हार्वेस्ट नहीं कर पा रहे हैं इन दी पास्ट मंथ। और यहाँ पर आप देखो तो more than half of the farmer, मतलब एक्यूरेटली देखिए 56% ऑफ द फार्मर जो है उन्होंने कहा है कि लॉकडाउन जो उसने यहाँ पर उनकी एबिलिटी जो है अपकमिंग सोई सीजन के लिए प्रिपेयर होने की उसे यहाँ पर हैम्पर किया है। ठीक है, मतलब क्या हो रहा है कि अभी जो सोइंग सीजन आने वाला है तो लॉकडाउन के चलते वो प्रॉपर खुद को प्रिपेयर जो है वो नहीं कर पा रहे हैं। अब यहाँ पर आप देखोगे तो हाफ ऑफ देम जो है उन्होंने यहाँ पर रिपोर्ट किया है कि वो अफोर्ड जो इनपुट्स है, पर्टिकुलर सीड्स है, फर्टिलाइजर्स है, तो ये यहाँ पर काफ़ी कंसर्न है उनको। उसी के साथ साथ यहाँ पर आप देखोगे तो लेबर शॉर्टेज जो उसका काफ़ी कंसर्न है, क्योंकि हमने पंजाब और हरियाणा देखिए किस तरीके से हम आर्टिकल्स देखते हैं और किस तरीके से आपको लिंक करना है। हमने एक आर्टिकल देखा था, उसमें हमने देखा था कि पंजाब और हरियाणा जो है वहाँ पर लेबर्स बहुत ज़्यादा लगते हैं, इंटेंसिव लेबर्स लगते हैं। अब लेबर्स की संख्या यहाँ पर नहीं है, लेबर्स का शॉर्टेज यहाँ पर है, तो वो क्या कर रहे हैं, वो क्या कर रहे हैं, राइस जो उनको लगाना है उसके लिए क्या कर रहे हैं, तो उसके लिए क्या करते हैं वो पहले, पहले नॉर्मली क्या करते थे, ट्रेडिशनल वे क्या होता था, नर्सिंग जो है वो करते थे, है ना। नर्सिंग मतलब क्या है कि घर के अंदर, मतलब एकदम लेमन लैंग्वेज में बता रहा हूँ कि घर के अंदर आपने एक छोटे से इसमें मट्टी में और एक ऐसा बना लिया और उसमें आपने वो पेड़ को लगाया, मतलब जो राइस है उसको लगा दिया। फिर उसका थोड़े जब वो नरिश, उनको प्रॉपरली यहाँ पर नरिश किया जा सकता है क्योंकि फार्म में इतना ध्यान नहीं रहेगा, घर पर ध्यान रहता है। तो यहाँ पर क्या होगा, उनको थोड़े थोड़े वो आ गए, उसके बाद उनको फिर क्या किया जाता है, जो फार्म है उसमें लगा दिया जाता है। फिर उसके बाद फार्म में वो उगते हैं, फिर उसके बाद उनका फसल जो है वो निकाली जाती है। अब लेकिन लेबर शॉर्टेज होने की वजह से क्या कर रहे हैं, ये जो चीज़ है ये निकाल दे रहे हैं, सीधा यहाँ पर फार्म जो है वहीं पर लगाएंगे, है ना। तो ये चीज़ हमें देखने को मिल रही थी, तो यही चीज़ यहाँ पर भी देखने को मिलती है। कनेक्ट कर सकते हैं हम कि लेबर शॉर्टेज देखने को मिलता है। समझ रहे हो आप किस तरीके से आपको इंटरलिंक करना है, संखलियाँ बनानी है आपको आर्टिकल्स की, जिससे कि आपके पास डाटा इतना ज़्यादा रहे कि आपके पास मतलब इतने आर्टिकल्स से इतना इन्फॉर्मेशन जो है, इतना नॉलेज जो है वो ग्राफ्स हो जाए आपको। अबाउट वन फोर्थ जो है उन्होंने कहा कि यहाँ पर क्रॉप जो है वो लॉकडाउन के चलते बेचेंगे कैसे, इसलिए उन्होंने खुद यहाँ पर स्टोर करके रखा हुआ है कि वह बेच ही नहीं सक रहे हैं, कोई खरीदने को ही तैयार नहीं है। स्टडी जो है उसने ये भी फाउंड किया है कि स्मॉल और मार्जिनल फार्मर जो है significantly less likely to be able to sell their crops.
जो लार्ज फार्मर है, क्योंकि लार्ज फार्मर जो है उनके पास कॉन्टैक्ट्स है, लार्ज फार्मर जो है उनके पास एबिलिटी है, लार्ज फार्मर जो है उनके पास ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी है। लेकिन अगर स्मॉल और मार्जिनल फार्मर देखा जाए तो उनके पास ये सारी चीज़ें नहीं है और इसीलिए वो बेच जो है वो नहीं पा रहे हैं खुद के प्रोडक्ट्स को। अब इसीलिए सरकार ने क्या किया है कि अब ये निकल जाएंगे, कोरोना वायरस जो है वो निकल जाएगा, फिर उसके बाद ये फार्मर्स आएंगे। अब फार्मर की इनकम जो है वो तो डबल करने की हमने सोची है 2022 तक, है ना। अब इसके लिए मेजर जो है वो तो लेने पड़ेंगे। तो इसके लिए क्या है, जो मंडीज़ है, मंडीज़ में ये लोग जाते हैं, मंडीज़ में उनको टाइम दिया जाता है, वो टाइम पर वो बेचे जाते हैं, बेचना पड़ता है। अब ऐसे टाइम पर क्या होता है, जो मीडिएटर होते हैं वो क्या करते हैं, भैया हम इतने ही दाम में लेंगे, नहीं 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 नहीं, लॉकडाउन की वजह से कोई खरीदने को तैयार नहीं है, कोई माल ही नहीं जा रहा है, डिमांड ही नहीं है, तो इतने में बेचेंगे, इतने में खरीदेंगे। और फार्मर्स को ज़बरदस्ती बेचना ही पड़ता था। लेकिन अब क्या किया है, अब यहाँ पर जो मंडीज़ है उनका ये निकाल ही डाला है, मतलब अब यहाँ पर फार्मर जो है वो बेच सकता है जहाँ उसको बेचना चाहे, जिसको उसको बेचना चाहे। तो ऐसे सिनारियो में क्या होगा, जो मीडिएटर है, जो मिडल मैन है, उसका यहाँ पर काम जो है वो तहस नहस हो जाएगा और उसके फार्मर जो है उसको यहाँ पर जितना उसको डिजायर्ड पैसा चाहिए उतना यहाँ पर मिल सकता है। तो ये चीज़ जो है हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है, जो भी रिफॉर्म्स यहाँ पर लाए गए हैं। उसी के साथ साथ सेवरल फार्मर्स हैं, उन्होंने यहाँ पर रिपोर्ट किया है कि सीवियर वेदर और वाटर स्कैरेसिटी जो है इरिगेशन के लिए, वो भी यहाँ पर चैलेंजेस जो है पैदा कर रही है एग्रीकल्चरल सेक्टर में। वन इन फोर फार्मर उन्होंने रिपोर्ट किया है कि जो स्टोरिंग है क्रॉप का वो, वो कर रहे हैं। और उसी के साथ साथ यहाँ पर अगर आप देखोगे तो काफ़ी कम twelve percent of the farmer जो है वो स्टिल यहाँ पर कोशिश कर रहे हैं कि उनके क्रॉप्स को बेचे, है ना। उसी के साथ 56% फार्मर जो है उन्होंने रिपोर्ट किया है कि लॉकडाउन जो है उन, उसने काफ़ी इंपैक्ट किया है उस पर, सोविंग सीजन पर भी। तो ये सारी डाटा जो है हमें देखने को मिलता है। चलिए नेक्स्ट इस पर बढ़ते हैं, डिप्लोमेटिक ओपनिंग। अब डिप्लोमेटिक ओपनिंग में हम क्या देख रहे हैं, डिप्लोमेटिक ओपनिंग में हम देख रहे हैं कि यूनानिमस रिजोल्यूशन जो है ये अप्रूव किया गया है by World Health Assembly Tuesday night को। यहाँ पर जो इंक्वायरी के लिए बात की गई है कोरोना वायरस के, मतलब स्प्रेड जो है, ओरिजिन जो है, कहाँ से हुआ, किस तरीके से हुआ, इसकी जो यहाँ पर जांच है उसके लिए यहाँ पर यूनानिमस रिजोल्यूशन जो है वो अप्रूव किया गया है। ध्यान दीजिएगा, अप्रूव किया गया है। तो अब यहाँ पर क्या होगा कि यूएस और चाइना यहाँ पर उन्होंने रिजोल्यूशन पर अग्री किया है that the US and China have agreed to the resolution after prolong acrimony, है ना। जो यहाँ पर मतभेद थे, जो गुस्सा था, जो बीच में ये हो रहा था, तो अब यहाँ पर रिसेंट वीक्स में अब यहाँ पर कोरोना ओरिजिन जो है उसके लिए हमें देखने को मिलेगा। अब देखिए यूएस जो है काफ़ी बार बोलता आ रहा है कि चाइना जो है वहाँ से फैला है, चाइना ने उसको रोकना चाहिए था। चाइना जो है वो हमेशा कहता है कि यूएस के जो सोल्जर्स हैं उनके द्वारा ये जो है ये फैला है। इस तरह की चीज़ें हमें देखने को मिली है, ट्रेड वॉर, रिसेशन, ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिल रही है। अब यहाँ पर जो ऑस्ट्रेलिया है, उन्होंने भी एक ड्राफ्ट रिजोल्यूशन जो है वो लाया कि भैया जांच जो है वो तो होनी ही चाहिए। बहुत सारे जो कंट्रीज़ हैं उसने को स्पॉन्सर भी किया। अब यहाँ पर रियल सोर्स अगर देखा जाए of the consensus of the resolution, ये यहाँ पर इनॉर्मस डैमेज जो वायरस से हुआ है वो हमें देखने को मिलता है, क्योंकि एक कंट्री नहीं, मतलब यहाँ पर सिर्फ अमेरिका नहीं, यहाँ पर देखिए आप ऑलमोस्ट यूरोप देखिए, कनाडा बोलिए, बहुत सारी कंट्रीज़, मतलब ऑलमोस्ट सारी कंट्रीज़ जो है उनको बहुत भारी भरकम नुकसान हुआ है। और ना ही सिर्फ ह्यूमंस फॉर्म में, मतलब जो लोग हैं उनकी डेथ हुई है, लेकिन उसी के साथ साथ अगर आप देखें तो ग्लोबल इकोनॉमी जो है वो भी यहाँ पर ग्राउंड पर आ गई है, मतलब हॉल्ट हो गई है, मिजरी हो रही है लोगों की, वर्ल्ड की पॉपुलेशन जो है वो यहाँ पर डिप्रेशन में जा रही है, है ना। तो इसीलिए यहाँ पर क्या ज़रूरी है, यहाँ पर ज़रूरी है कि यहाँ पर ईयू बोलिए, ऑस्ट्रेलिया बोलिए, तो ये जो है इन्होंने काफ़ी यहाँ पर ये किया है कि हाँ इसकी जांच जो है वो होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पर जांच जो है इसका मतलब सिर्फ ये नहीं है कि हमको पता चल गया कि हाँ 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 अच्छा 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 चाइना से निकला था क्या बार, ओके ओके ओके, लेकिन अब चाइना जो है फिर उसको अकाउंटेबल भी ठहराया जाएगा, उसका जो इंटरनेशनल ग्राउंड है उस पर उसका जो इमेज है वो पूरा ख़राब हो जाएगा। जो भी इंटरनेशनल ग्राउंड्स में, जो भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस में उसकी एक, अ, जो पदवी बनी हुई है वो खतरे में आ सकती है, और उसी के साथ साथ यहाँ पर कंपेंसेशन जो है वो भी चाइना से मांगा जा सकता है। तो अगर ये प्रूव होता है तो फिर क्या होगा, फिर चाइना जो उसकी इकोनॉमी यहाँ पर काफ़ी क्रम्बल कर सकती है। ये सारी चीज़ें हमें यहाँ पर देखने को मिलती है। चलिए नेक्स्ट इस पर बढ़ते हैं। यहाँ पर जस्टिस, अ, मोर कंपैशनेट। अब यहाँ पर अगर आप देखो तो हमें देखने को क्या मिलता है कि एक जो हाई कोर्ट है कर्नाटका का, उसने यहाँ पर कुछ चीज़ की है। मतलब क्या किया है, जो चीफ जस्टिस है उनके द्वारा प्रिसाइड किया गया था, और यहाँ पर जो स्टेट गवर्नमेंट का डिसीजन था कि जो माइग्रेंट वर्कर्स है उनको वहाँ पर होम स्टेट में ना भेजा जाए, क्योंकि जो फंड्स है, जो ट्रेन के फेयर्स है वो उनके नहीं मिले। अब यहाँ पर जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो भले ही प्रोवाइड कर रही है, जो स्टेट गवर्नमेंट, जो डेस्टिनेशन स्टेट है, मतलब फॉर एग्जांपल अगर उनको उत्तर प्रदेश जाना है तो उत्तर प्रदेश सरकार और उसी के साथ साथ जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो मिलकर यहाँ पर क्या करेगी, पैसा जो है वो देगी, जो फेयर का पैसा है वो देगी। अब यहाँ पर क्या है, ना मिलने की वजह से कर्नाटका जो है उसमें से लेबर जो है उनको नहीं भेजा जा रहा, तो ये तो गलत हो गई ना बात, ये तो बहुत ही सरासर गलत है। तो इसीलिए यहाँ पर क्या हुआ, इन्होंने कहा है कि स्टेट गवर्नमेंट को क्लैरिफाई करो और यहाँ पर लीगैलिटी बताओ कि तुमने जो फेयर प्राइजेस है वो पे करने से क्यों रिफ्यूज़ कर दिया माइग्रेंट वर्कर्स के, जो यूपी, बिहार, झारखंड जाना चाह रहे थे, जबकि यहाँ पर सेंटर जो उसने गाइडलाइन इशू की है कि रीइंबर्समेंट जो है वो दिया जाएगा फ्रॉम द डेस्टिनेशन स्टेट, है ना। मतलब यहाँ पर भले ही तुम पे कर रहे हो लेकिन रीइंबर्समेंट जो है तुमको मिल जाएगा डेस्टिनेशन स्टेट से यार, इतना क्या ये कर रहे हो तुम, मतलब ये ज़बरदस्ती क्या बात है कि तुमको पैसे नहीं मिले तो तुम भेजोगे नहीं। मतलब क्या यहाँ पर बिग बॉस चल रहा है क्या ये कि पैसे नहीं मिले तो टास्क नहीं करेंगे, ऐसा थोड़ी होता है। तो ये गलत बात है बिल्कुल। कर्नाटका गवर्नमेंट जो उन्होंने आर्ग्यू किया, भले ही अनसक्सेसफुल रहा आर्ग्यूमेंट, लेकिन उन्होंने आर्ग्यू किया कि ये चीज़ में जो हाई कोर्ट है उसने हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए, ये चीज़ में जो हाई कोर्ट है उसने बिल्कुल बीच में नहीं पड़ना चाहिए। क्यों नहीं पड़ना चाहिए? क्योंकि आर्टिकल 32 के हिसाब से सुप्रीम कोर्ट पर भी अप्रोच किया गया था, सुप्रीम कोर्ट तक भी गया, गए थे लोग, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया, सुप्रीम कोर्ट ने जो माइग्रेंट वर्कर्स हैं उन पर कुछ भी बोलने से मना कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हमारे ज्यूरिडिक्शन के बाहर है, इंटरवेन नहीं करना है। और सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि जब माइग्रेंट वर्कर जा ही रहे हैं तो उन्हें कौन रोक सकता है, जब माइग्रेंट वर्कर्स पटरियों पे सो ही रहे हैं तो फिर उन्हें कौन रोक सकता है। इस तरीके की इररिस्पॉन्सिबल जो, जो वर्डिंग्स है वो सुप्रीम कोर्ट से आए। Under our constitution high court जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से आती है, ठीक है। ये दो पॉइंट के लिए मैंने आर्टिकल लिया है, एक तो ये और दूसरा जो कंटेम्प्ट ऑफ द कोर्ट है, है ना, criminal contempt of the court है, ये एक्सप्लेन करने के लिए मैंने आपको ये आर्टिकल लिया है। तो ये चीज़ है, सीधा आपको सेंटेंस में पूछा जा सकता है कि जो हाई कोर्ट है they are subordinate to the Supreme Court, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कि under our constitution high courts are not subordinate to the Supreme Court. बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, है ना, नहीं तो हमें क्या लगता है इंटीग्रेटेड है, मतलब यहाँ पर बाइंडिंग होते हैं डिसीजन सुप्रीम कोर्ट के हाई कोर्ट पर। ये बात सही है कि हाई कोर्ट पर बाइंडिंग होते हैं। वैसे देखा जाए तो प्रेसिडेंट के भी जो चीज़ें हैं वो जो हमारे गवर्नर है उन पर बाइंडिंग होते हैं ना, है ना। उसी के साथ साथ जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स है उनका भी जो एड एंड एडवाइस है उस पर ही गवर्नर काम करता है। तो इस तरीके से यहाँ पर अगर आप देखोगे तो हाई कोर्ट जो है वो सबॉर्डिनेट नहीं है टू दी सुप्रीम कोर्ट, बहुत इंपॉर्टेंट सेंटेंस है, ठीक है। अब यहाँ पर अगर आप देखो तो जो कंटेम्प्ट है, कंटेम्प्ट के बारे में हम यहाँ पर देख लेते हैं। कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट एक्ट 1971 देखने को मिलता है। ये एक्ट डिफाइन करता है पावर ऑफ द कोर्ट, जिससे कि यहाँ पर कंटेम्प्ट जो है यहाँ पर, अ, जो पनिश है वो किया जा सके। फिर इसे अमेंड किया गया था 2006 में, जिसमें डिफेंस ऑफ ट्रूथ जो है वो यहाँ पर इंक्लूड किया गया under section 13 of the original legislation, ठीक है, मतलब डिफेंस ऑफ ट्रूथ, ठीक है। मतलब यहाँ पर क्या है, court must permit justification by truth as a valid defence. मतलब यहाँ पर क्या है कि कंटेम्प्ट मतलब बेसिकली क्या होता है कि उसकी इंसल्ट करना। अब फॉर से कि अगर जो कोर्ट है उसने कोई डिसीजन दिया, अब कोई अगर उसका मना कर रहा है, उसका विरोध कर रहा है, तो वो कहेगा कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट। लेकिन अगर ट्रूथ के बेसिस पर वो कर रहा है विरोध, तो फिर ये उसके लिए डिफेंस के लिए एक चीज़ जो है वो सेटिस्फाइड रहेगी, ठीक है, पब्लिक इंटरेस्ट के लिए अगर वो ये है तो। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एक्सप्रेशन जो है कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पर्सपेक्टिव से पूरी चीज़। जो एक्सप्रेशन है कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट, ये हमें कहीं पर भी डिफाइन किया हुआ नहीं देखने को मिलता है हमारे संविधान में। As per the contempt of court act 1971, contempt जो है वो रेफर किया जाता है टू द ऑफेंस जहां डिसरिस्पेक्ट जो है डिग्निटी या अथॉरिटी ऑफ कोर्ट वो यहाँ पर देखने को मिले। एक्ट जो है वो यहाँ पर कंटेम्प्ट को सिविल और क्रिमिनल कंटेम्प्ट में डिवाइड करता है, है ना। यहाँ पर हमने देखा ना अभी कि कमिटेड टू क्रिमिनल कंटेम्प्ट, है ना, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट एक्ट 1971 में जो डिफाइन किया गया है। तो यहाँ पर सिविल कंटेम्प्ट मतलब क्या होता है कि wilful disobedience of any judgement, decree, direction, order, writs. मतलब जो भी यहाँ पर जो सुप्रीम कोर्ट हो ने या कोर्ट ने जो दिया हुआ है, जो भी आदेश दिया हुआ है, जो भी डिक्री जजमेंट दिया हुआ है, उसका विलफुल डिसोबीडियंस करना मतलब उसको नहीं मानना, नहीं सुनना, क्रिमिनल कंटेम्प्ट मतलब क्या होता है कि यहाँ पर पब्लिकेशन करना, मतलब कि कोई भी चीज़ अगर आप पब्लिकेशन में कर रहे हो, मतलब कोर्ट जो है उसकी अथॉरिटी को लोअराइज करने के लिए कोई स्कैंडलाइजिंग कर रहे हो, जो ड्यू कोर्स है जुडिशियल प्रोसीडिंग का उसमें इंटरफियर कर रहे हो, या फिर एडमिनिस्ट्रेशन जो है जस्टिस का उसमें ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हो, तो यहाँ पर कहा जाएगा क्रिमिनल कंटेम्प्ट और सिविल कंटेम्प्ट। समझ में आ रहा है आपको? मतलब अगर मैं आपको शॉर्ट में समझाऊँ, एग्जाम्पल के थ्रू समझाऊँ, तो अगर आपकी गर्लफ्रेंड ने आपको बोला कि जो तुम टॉवेल है, जो तुम्हारा गीला टॉवेल है, जब नहा कर आते हो गीला टॉवेल जो है वो बेड पर नहीं रखना, आप बेड पर ही रख रहे हो, तो ये क्या हो गया? ये हो गया सिविल कंटेम्प्ट। और उसके साथ साथ अगर आप यहाँ पर क्या कर रहे हो, आप क्या कर रहे हो, आप जो आपकी गर्लफ्रेंड है तो उसकी चुगली <laughs> आप आपके किसी फ्रेंड से कर रहे हो, तो ये क्या है, आप स्कैंडलाइज कर रहे हो, है ना। तो ये क्या हो गया, क्रिमिनल कंटेम्प्ट हो गया, ठीक है। तो ये दोनों इसमें मतलब एकदम लेमन लैंग्वेज में आपको समझाया जिससे कि थोड़ा बहुत डिफरेंस आपको समझ में आ जाए, ठीक है। तो इस तरीके से हमको ये जो चीज़ है वो देखने को मिलता है। क्लियर है? हाउएवर इनोसेंट पब्लिकेशन जो रहेगा यहाँ पर जो फेयर और रीजनेबल क्रिटिसिज्म है तो वो यहाँ पर माना जाएगा, क्योंकि देखिए इसमें काउंटर होता है कि हमको freedom of speech and expression भी तो है ना, freedom of speech and expression भी है, तो ये चीज़ जो है ये हमको देखने को मिलती है। तो अगर आप यहाँ पर यही करते रहोगे, हम क्रिटिसाइज ही नहीं कर सकते। अगर फॉर एग्जांपल अगर जो सुप्रीम कोर्ट है, अगर उन्होंने एक डिसीजन दिया कि सबरीमाला टेम्पल जो है उसमें जो विमेन है वो एंटर कर सकती है, अब यहाँ पर कुछ लोग जो इसका समर्थन कर रहे थे, कुछ लोग इसका विरोध भी कर रहे थे कि सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर गलत डिसीजन दिया, तो क्या सब पे यहाँ पर कंटेम्प्ट लग जाएगा? तो ये भी चीज़ रहनी चाहिए। Freedom of speech and expression जो है हमारा फंडामेंटल राइट है, जो हमसे कोई नहीं छीन सकता है, है ना। तो जो इसको प्रोटेक्ट कर रहा है सुप्रीम कोर्ट, क्या वही फिर हम पर केस चलाएगा? तो ये भी चीज़ जो है वो देखी जानी चाहिए, ठीक है। तो इससे हमेशा यहाँ पर कॉन्फ्लिक्ट जो है हमें देखने को मिलता है। तो ये कंटेम्प्ट जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, दोनों चीज़ें यहाँ पर हमने देखी है बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछी जा सकती है। और यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशनल बैकग्राउंड अगर देखा जाए तो आर्टिकल 129 जो है यहाँ पर ग्रांट करता है सुप्रीम कोर्ट को पावर की कंटेम्प्ट जो है वो पनिश कर सके, और 142(2 जो है वो सुप्रीम कोर्ट को अनेबल करता है कि इन्वेस्टिगेट करे और फिर किसी पर्सन को पनिश करे। आर्टिकल 215 जो है ये यहाँ पर हाई कोर्ट को ग्रांट करता है पावर कि वो पनिश करे कंटेम्प्ट के लिए। क्लियर है? तो इस तरह की चीज़ें जो है वो हमें यहाँ पर देखने को मिलती है। चलिए नेक्स्ट इस पर बढ़ते हैं, मनरेगा। अब यहाँ पर जो मनरेगा है उसको रिवाइव करने की कोशिश की जा रही है। अब यूनियन गवर्नमेंट जो है उन्होंने एडिशनल 40,000 करोड़ जो है यहाँ पर as a part of stimulus package MNREGA जो है उसके लिए दिया है। वर्ल्ड बैंक जो है उन्होंने रिकमेंड किया है कि तुम्हारा 1.7% जो ऑप्टिमल फंक्शनिंग ऑफ प्रोग्राम के लिए रहना चाहिए, जैसे कि 1.7% अगर आप दोगे तो यहाँ पर प्रॉपरली फंक्शन कर पाएगा जो मनरेगा है। लेकिन अभी हमें जो 0.47% है उतना देखने को मिलता है। स्टिल जो एडिशनल एलोकेशन यहाँ पर दिया गया है तो इमीडिएट डिमांड जो यहाँ पर आ रही है उसको यहाँ पर मीट ये कर सकता है। क्योंकि आप देखोगे तो हमने पहले के आर्टिकल्स में देखा हुआ है मनरेगा का प्रॉब्लम क्या था। मनरेगा का प्रॉब्लम है कि यहाँ पर सप्लाई जो है, डिमांड जो है, इसमें सही तरीके का एक तालमेल नहीं बैठ रहा है, है ना। तालमेल जो है वो बैठना बहुत ज़रूरी है। अब यहाँ पर आप देखोगे तो एडिशनल एलोकेशन जो दिया गया है इससे क्या है, लोगों को अब ज़्यादा पैसा मिल रहा है, जिससे कि अब यहाँ पर वो ज़्यादा बांट सकेंगे, ज़्यादा लोगों को यहाँ पर रिक्रूट कर सकेंगे। तो इससे क्या होगा, फ़ायदा हमें देखने को मिलेगा।
अब इसमें कुछ सॉल्यूशंस दिए गए हैं कि क्या करना चाहिए। तो पहली चीज़, जो स्टेट गवर्नमेंट है उन्होंने इंश्योर करना चाहिए कि पब्लिक वर्क जो है वो सभी विलेजेस में वर्कर्स के लिए अवेलेबल रहे इमीडिएटली। मतलब यहाँ पर इमीडिएटली उनको काम मिले, क्योंकि यहाँ पर क्या है, लोग आतुरता में बैठे हुए हैं, लोग जो उनके पास पैसा नहीं है, लोगों को चाहिए पैसा। अब लोगों को पैसा चाहिए तो बट ऑब्वियसली उनको काम करने जाना पड़ेगा, काम करने जाना पड़ेगा। तो अब वो अगर कई विलेजेस में जाते हैं तो कई विलेजेस में अगर काम मिल रहा है मनरेगा, कोई विलेजेस में नहीं मिल रहा, तो जो विलेजेस में नहीं मिल रहा है उनको पैसे नहीं मिल पाएंगे, उनके हाथ में पैसे नहीं आएंगे तो डिमांड इंक्रीज होगी क्या रूरल इकोनॉमी की? नहीं होगी। तो इसीलिए यहाँ पर ज़रूरी क्या है कि सभी विलेजेस में वर्कर्स को यहाँ पर काम जो है इमीडिएटली प्रोवाइड किया जा सके, फटाफट जैसे ही वो बाहर निकले उनके पास काम रहे। सेकेंड चीज़ जो है वो ये है कि लोकल बॉडीज जो है उन्होंने प्रोएक्टिवली यहाँ पर रीच आउट करना चाहिए to the quarantine migrant workers और उनको यहाँ पर जॉब कार्ड दिलाने में हेल्प करना चाहिए। मतलब जो भी यहाँ पर क्वारंटीन में है या फिर जो लोग यहाँ पर वापस आए हैं, है ना, जो लोग यहाँ पर वापस आए हैं, जो माइग्रेंट वर्कर्स यहाँ पर वापस आए हैं, तो उन तक यहाँ पर लोकल जो बॉडीज़ हैं उन्होंने पहुँचना चाहिए और उसी के साथ साथ उनको मदद करनी चाहिए कि भैया तुमको काम चाहिए, हम काम देते हैं, इस तरीके से आप काम कर सकते हो। अच्छा, आपके पास जो जॉब कार्ड है वो नहीं है तो हम आपकी मदद करेंगे, है ना। जिस तरीके से जब इलेक्शंस आते हैं तो इलेक्शन आने पर जो हमारे आसपास के जो भी अगर खड़े हो रहे हैं, हमारे कॉन्स्टिट्यूंसी से अगर कोई खड़ा हो रहा है और पहचान का है और हम अगर अठारह साल के हो गए तो फिर किस तरीके से वो हमको खुद ही जो इलेक्शन कार्ड है बना कर देते हैं कि भैया एक वोट भी मायने रखता है। उसी तरीके से यहाँ पर एक एक वर्कर मायने रखता है हमारी इकोनॉमी को आगे बढ़ाने के लिए, है ना, बूंद बूंद से घड़ा भरता है। इसीलिए क्या करना चाहिए, जो लोकल बॉडीज़ है उन्होंने जॉब कार्ड जो है वो यहाँ पर इश्यू करने चाहिए। तीसरी चीज़ यहाँ पर आती है at the work site adequate facilities जो है, जैसे कि सोप हो गया, वाटर हो गया, मास्क हो गया, ये वर्कर्स को प्रोवाइड करना चाहिए फ्री ऑफ कॉस्ट। ऐसा नहीं कि वहाँ पर खड़े हो गए लेकर कि मास्क पहनना कंपलसरी है, मास्क पहने बिगर तुम काम नहीं कर सकते हो। अच्छा ठीक है भैया दे दो मास्क दे दो, नहीं नहीं इसके लिए तुमको ढाई सौ रुपये देने पड़ेंगे। अरे भैया खड्डा खोदने पे सौ रुपये मिल रहे हैं, ढाई सौ रुपये का मास्क खरीदेंगे क्या सौ रुपये के खड्डा खोदने के लिए? तो मतलब ये जो चीज़ है ना, ये यहाँ पर नहीं होनी चाहिए। फ्री ऑफ कॉस्ट उन्हें जो सोप है, वाटर है, मास्क है, सैनिटाइज़र है, जो भी चीज़ें हैं वो यहाँ पर प्रोवाइड की जानी चाहिए, तब जाकर प्रॉपरली काम हो पाएगा और वायरस जो है वो स्प्रेड नहीं होगा। चौथी चीज़ जो देखने को मिलती है वो ये है कि जो प्रोसीजर्स है इंप्लीमेंट करने की स्कीम को वो सिंप्लीफाइड रहना चाहिए, लेकिन डाइल्यूट नहीं होना चाहिए। इसीलिए जो ग्राम पंचायत है, इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स है, उनको यहाँ पर एडिक्वेट रिसोर्सेज, पावर जो है वो यहाँ पर प्रोवाइड की जानी चाहिए, जिससे कि उनके हाथ में रहे। ऐसा नहीं है कि यहाँ पर कोई ग्राम पंचायत वाला आदमी गया, उसने देखा कि ये प्रॉब्लम चल रहे हैं, फिर वो फ़ोन कर रहा है, हेलो यार चीफ मिनिस्टर से बात करवाओ, ऐसा ऐसा प्रॉब्लम है। फिर वो बोलेगा चीफ मिनिस्टर तो बिजी है अभी कोरोना के चलते। अरे क्यों कोरोना क्या, नहीं नहीं नहीं, वो खुद को उन्होंने क्वारंटीन कर लिया है, काम बहुत बढ़ गया है, तो इसलिए तो इस तरीके से चीज़ें हैं वो नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो बेसिकली क्या है कि एडिक्वेट रिसोर्सेज पावर उनको देनी चाहिए, ऑन the spot यहाँ पर डिसीजन लिया जा सके। ऑन the spot decision लिया जाएगा तो यहाँ पर इफेक्टिवली काम हो सकता है। पांचवी चीज़ है कि यहाँ पर पेमेंट जो है वो यहाँ पर बैंक अकाउंट में सिर्फ रीच नहीं होना चाहिए, सिर्फ बैंक अकाउंट में ही रीच नहीं होना चाहिए, बल्कि टाइम पर भी रीच होना चाहिए, लेकिन कैश जो है वो भी यहाँ पर दिया जाना चाहिए ईजिली और इफिशिएंटली। मतलब सिर्फ बैंक अकाउंट में जा रहा है वो ठीक है, बैंक अकाउंट में पैसा पहुंच रहा है ठीक है, कैश जो है वो भी यहाँ पर दिया जाना चाहिए इनको। सिक्स चीज़ जो यहाँ पर आती है वो है कि फ्लेक्सिबिलिटी रहनी चाहिए काम में, ठीक है। मतलब ऐसा नहीं है कि यहाँ पर जो काम है एक ही तरीके का काम हो रहा है, सबको खड्डा खोदो या ऐसा नहीं होना चाहिए। यहाँ पर बेसिकली क्या है, अलग-अलग तरीके के काम, अलग-अलग तरीके की अपनी जो निपुणता है वो वहाँ पर लोग दिखाई जानी चाहिए, और फिजिकल डिस्टेंसिंग जो है ये मेंटेन करके। तो ये जो सिक्स यहाँ पर सोल्यूशन दिए गए हैं बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए लिख लीजिए, रट्टा मारिए, कुछ भी करिए, पर ये याद रखिए क्योंकि बहुत ही बहुत ही एक्यूरेट और बहुत अच्छे हैं। और इस तरीके के आपको The Indian Express में देखने को मिलते हैं, क्योंकि हमें द हिंदू में क्रिटिसिज्म ज़्यादा देखने को मिलता है, सोल्यूशन कम देखने को मिलते हैं। चलिए यहाँ पर, अ, तो हम आते हैं मैप बेस्ड एक्सरसाइज जो मैंने आपसे पूछी थी। तो ये जो स्टेट है ये कौन सा है, तो ये स्टेट बेसिकली है त्रिपुरा। तो बड़े मैप में भी एक बार त्रिपुरा को देख लेते हैं। चलिए, तो ये हमारी खूबसूरत धरती, हम जूम करते हैं तो हम भारत जो है वो देखने को मिलता है। भारत में ही हमें जाना पड़ेगा। यहाँ पर हम आते हैं बांग्लादेश के बाजू में, बाजू में एकदम बाजू में देखते हैं तो हमें यहाँ पर जो त्रिपुरा है वो देखने को मिलता है। तो एकदम बांग्लादेश को बाजू में देखो तो इस तरीके से यहाँ पर आप देखो तो यहाँ पर आपको त्रिपुरा देखने को मिलेगा। हिली स्टेट है नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया में, और थ्री साइड से बांग्लादेश, उसी के साथ साथ यहाँ पर जो इंडिया है, उसी के साथ साथ यहाँ पर आप, अ, जो बाकी कंट्रीज है वो देख सकते हो। तो इस तरीके से हमें, अ, जो कैपिटल है वो अगरतला देखने को मिलता है। तो त्रिपुरा के बारे में उम्मीद करता हूँ कि आपने बाकी जो इन्फॉर्मेशन है वो ज़रूर लिखी होगी। ये है हमारे वीडियो का एंड। तो वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो आप शेयर ज़रूर कीजिए। मिलते हैं हम अगले वीडियो में। जय हिंद।